दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। मैं Ankit Kumar एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपको Charles Dickens की एक फेमस नॉवल Hard Times की कहानी बताऊंगा। दोस्तों, इस नॉवल का फुल टाइटल है Hard Times for these times. ये कहानी लेट एटीन सेंचुरी और अर्ली नाइनटीन सेंचुरी के बीच की है, जब इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन का टाइम था। इस कहानी को 1854 में पब्लिश किया गया था और ये Charles Dickens का टेंथ नॉवल था। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले इस कहानी के सभी कैरेक्टर से मिला देता हूँ। ये हैं थॉमस ग्रेडग्रिंड। इनका अपना एक खुद का स्कूल है। ये अपने स्टूडेंट्स को केवल फैक्ट्स की नॉलेज देते हैं। थॉमस ग्रेडग्रिंड के दो बच्चे हैं, एक लड़की है, इसका नाम है लुइसा। ये इस कहानी की प्रोटैगनिस्ट है, यानी इस कहानी की मेन कैरेक्टर है। दोस्तों, इसकी शादी एक बूढ़े व्यक्ति से करवा दी जाती है जो कि थॉमस ग्रेडग्रिंड के उम्र के ही हैं। थॉमस ग्रेडग्रिंड का एक बेटा है, इसका नाम है टॉम। दोस्तों, थॉमस ग्रेडग्रिंड ने अपने दोनों बच्चों को केवल फैक्ट्स की नॉलेज दी है और अब इन दोनों के अंदर कोई भी इमोशन और कोई भी फीलिंग नहीं है। दोस्तों, ये टॉम आगे चलकर एक बैंक को लूटता है। ये है सीसी। ये थॉमस ग्रेडग्रिंड के एक स्टूडेंट हैं। सीसी के फादर सर्कस में काम किया करते हैं, लेकिन कुछ कारणों से वे सीसी को छोड़कर चले गए हैं। तब से सीसी का पालन पोषण थॉमस ग्रेडग्रिंड ने ही किया है। ये सीसी थॉमस ग्रेडग्रिंड के साथ ही उनके घर पे रहती है। ये है मिस्टर बाउंडरबी। ये थॉमस ग्रेडग्रिंड के अच्छे मित्र हैं। साथ ही लुइसा की शादी बाउंडरबी के साथ ही होती है। बाउंडरबी एक फैक्ट्री का मालिक है और अपने मजदूरों को हैंड्स कह के बुलाता है और उन पे तरह तरह के अत्याचार भी किया करता है। ये है मिसेस स्पारसेट। ये एक ओल्ड विडो है। ये बाउंडरबी के घर में काम करती है। जब से लुइसा की शादी बाउंडरबी के साथ हुई है, ये लुइसा से काफ़ी जलते रहती है, क्योंकि अब बाउंडरबी ने इसे इम्पोर्टेंस देना कम कर दिया है, इसे वैल्यू देना कम कर दिया है। इस कहानी का अगला कैरेक्टर है स्टेफन ब्लैकपूल। ये एक मजदूर है जो बाउंडरबी के फैक्ट्री में काम करता है। इस बेचारे मजदूर पे कहानी में आगे चलकर एक चोरी का इंजाम लगेगा कि इसने बैंक को लूटा है। ये स्टेफन ब्लैकपूल वैसे तो शादीशुदा है, लेकिन एक रेचल नाम की लड़की को ये पसंद करता है जो इसी के साथ फैक्ट्री में काम करती है। और इस कहानी का अंतिम कैरेक्टर है जेम्स हार्टहाउस। ये एक जेंटलमैन है और लंदन से आया हुआ है बाउंडरबी के पास फैक्ट्री में काम करने के लिए, क्योंकि ये वहाँ पर बैठा बैठा बोर हो रहा था, तो यहाँ पर कुछ इंटरटेनिंग ढूंढने के लिए बाउंडरबी के पास आया है। तो चलिए दोस्तों, अब इस कहानी की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, इस कहानी की शुरुआत होती है थॉमस ग्रेडग्रिंड से, जहाँ पर ये अपने स्कूल के बच्चों को लेक्चर दे रहे होते हैं। ये अपने बच्चों को समझा रहे होते हैं कि इस दुनिया में इमोशन और इमेजिनेशन की कोई जगह नहीं है। हमें हमारे जीवन के फैसले फैक्ट्स के अनुसार लेना चाहिए और तुम लोगों को भी फैक्ट्स पे ही ध्यान देना चाहिए। दोस्तों, थॉमस ग्रेडग्रिंड के दो बच्चे हैं, लुइसा और टॉम। थॉमस ने अपने फैक्ट्स वाले विचारों को बता बता कर ही इन लोगों को बड़ा किया है और इनमें अब कोई भी इमोशन, इमेजिनेशन और फीलिंग जैसी कोई भी चीज़ नहीं दिखती।
इन लोगों को नहीं पता कि जीवन में प्यार और खुशी क्या होती है। ये लोग अपने जीवन के फैसले फैक्ट्स के अनुसार लेते हैं। ये लोग घर के माहौल में बड़े हुए हैं और इन्हें बाहर की दुनिया का कोई भी अंदाज़ा नहीं है। एक दिन थॉमस ग्रेडग्रिंड अपनी बेटी लुइसा के पास जाते हैं और उनसे बोलते हैं कि मेरे एक दोस्त हैं मिस्टर बॉन्डरबी नाम के, वे एक फैक्ट्री के मालिक हैं और काफ़ी पैसे वाले हैं। मैं चाहता हूं कि तुम उनसे शादी कर लो। यदि तुम उनसे शादी करती हो तो तुम्हारे भाई टॉम की ज़िंदगी बन जाएगी। हालांकि वो मेरे उम्र के हैं, लेकिन उम्र में क्या रखा है। लुइसा जैसे सुनती है कि उसके शादी से उसके भाई की ज़िंदगी बन जाएगी, वह तुरंत शादी के लिए रेडी हो जाती है। तभी वहाँ पर सीसी आती है और लुइसा को समझाती है कि तुम्हारी जिस व्यक्ति से शादी होने वाली है वह तुमसे बहुत बड़ा है। लेकिन लुइसा उसकी एक भी नहीं सुनती। वह एक ही बात की रट लगाई है कि उसके भाई की ज़िंदगी बन जाएगी। सीसी के लाख समझाने के बावजूद भी लुइसा नहीं मानती है। और दोस्तों, कुछ दिनों के बाद मिस्टर बॉन्डरबी और लुइसा की शादी हो जाती है और लुइसा और टॉम बॉन्डरबी के साथ उनके घर चले जाते हैं। और इधर अब मिसेस स्पारसेट को लुइसा से काफ़ी जलन होने लगी है और वह अपनी नज़र लुइसा पे हमेशा बनाए रहती है। एक दिन स्टीफन ब्लैकपूल बॉन्डरबी का घर आता है। स्टीफन भी बाकी मजदूरों की तरह बॉन्डरबी से काफ़ी नाराज़ रहता है, लेकिन इसकी एक समस्या और है, वो है इसकी शादीशुदा ज़िंदगी। ये एक रेचल नाम की लड़की से प्रेम करता है, लेकिन उससे शादी करने के लिए उसको अपनी पहली वाइफ से तलाक लेना होगा। इसी समस्या को लेके वो बॉन्डरबी के पास आता है। बॉन्डरबी स्टीफन का मजाक उड़ाते हुए कहता है, मैं तुम्हें तलाक तो दिला दूं तुम्हारी वाइफ से, लेकिन तुम्हें उसके लिए लॉयर की ज़रूरत पड़ेगी और लॉयर तो मुफ्त में आती नहीं है, उसे फ़ीस देनी होगी और तुम उतने पैसे वाले नहीं हो कि तुम लॉयर को फ़ीस दे पाओ, तो तुम्हारी ज़िंदगी जैसे चल रही है तुम्हें वैसे ही काटना होगा। और इतना कहकर बॉन्डरबी स्टीफन को वहाँ से भगा देता है। जब स्टीफन घर के बाहर जा रहा होता है तब उसके पास एक बूढ़ी औरत आती है और बॉन्डरबी और लुइसा के बारे में पूछने लगती है, लेकिन स्टीफन उसे गुस्से में कुछ नहीं बताता और इस चीज़ को मिसेस स्पारसेट ने देख लिया था। उस बूढ़ी औरत को मिसेस स्पारसेट ने काफ़ी बार देखा था बॉन्डरबी के घर का चक्कर लगाते हुए। दोस्तों, अब बात करते हैं टॉम की, तो ये एक नंबर का आवारा और आलसी इंसान हो चुका है। बेचारी लुइसा ने तो बॉन्डरबी से इसलिए शादी की थी ताकि टॉम की ज़िंदगी बन जाए, लेकिन ये टॉम तो कभी भी किसी से सीधी मुंह बात नहीं करता और सबसे पैसे उधार में लेते रहता है। बेचारी लुइसा का तो मानो पूरा ज़िंदगी बर्बाद हो चुका है। दोस्तों, अब कहानी में एंट्री होती है जेम्स हार्ट हाउस की।
ये एक पैसे वाला और सबसे अच्छे से बात करने वाला इंसान है। ये लंदन में बैठा बैठा बोर हो रहा था तो बॉन्डरबी के पास आया है यहाँ पर कुछ काम करने के लिए, यहाँ पर कुछ इंटरटेनिंग ढूंढने के लिए। जब ये बॉन्डरबी के घर जाता है तो वहाँ पर लुइसा को देखता है। ये देखता है कि बॉन्डरबी काफ़ी ओल्ड है और लुइसा उनकी वाइफ काफ़ी यंग है। ये देखकर जेम्स हार्ट हाउस को लुइसा से वन साइडेड लव हो जाता है और वो लुइसा से फ्लर्ट करने लगता है। इस दौरान वो देखता है कि लुइसा अपने भाई टॉम के लिए कुछ भी कर सकती है, इसलिए वो मन ही मन ये सोच लेता है कि वो टॉम से दोस्ती करेगा और वो हमेशा टॉम को पैसे उधार में देने लगता है और टॉम के करीब जाने लगता है। दोस्तों, मैंने आपको पहले बताया था कि बॉन्डरबी अपने मजदूरों पे तरह तरह के अत्याचार करते रहता है और अब उनके फैक्ट्री के जितने भी मजदूर थे उन्होंने एक यूनियन बना लिया है और बॉन्डरबी के खिलाफ खड़े हो गए हैं। लेकिन स्टेफन उन लोग के साथ नहीं है। स्टेफन उन मजदूरों का साथ नहीं दे रहा है। जब मजदूरों ने पूछा कि स्टेफन तुम भी एक मजदूर हो के हमारे साथ क्यों नहीं हो, हम मजदूर भाइयों का साथ क्यों नहीं दे रहे हो, तो स्टेफन बोलता है कि मैंने किसी से वादा किया है इसलिए मैं तुम लोग के साथ नहीं हूँ, मैं तुम लोग का साथ नहीं दे रहा हूँ। मजदूर भाइयों को बड़ा गुस्सा आता है कि ये स्टेफन मजदूर होकर हमारा साथ नहीं देगा तो चलो अब इससे कोई बात नहीं करेगा। जब बॉन्डरबी को ये पता चलता है कि मजदूरों ने यूनियन बना लिया है और स्टेफन उन लोगों का साथ नहीं दे रहा है तो बॉन्डरबी थोड़ा खुश होता है और स्टेफन को अपने घर बुलाता है। स्टेफन जब बॉन्डरबी के घर जाता है, बॉन्डरबी स्टेफन से पूछता है कि बताओ मजदूरों ने यूनियन क्यों बनाया है, तो स्टेफन बोलता है कि मैं अपने मजदूर भाइयों के साथ धोखा नहीं कर सकता, इसलिए मैं आपको कुछ भी नहीं बताऊंगा। तो बॉन्डरबी को बड़ा गुस्सा आता है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मुझे ना कह सको, और स्टेफन को बॉन्डरबी ने अपने फैक्ट्री से उसी समय निकाल दिया। लुइसा तभी वहीं खड़ी थी। लुइसा को काफ़ी गुस्सा आता है बॉन्डरबी पे, लेकिन वह कुछ भी कर नहीं सकती थी। वो टॉम को लेकर स्टेफन के पास जाती है और उसे कुछ पैसे देकर कहती है कि तुम कुछ दूसरा नया काम ढूंढ लो। बेचारी लुइसा स्टेफन के लिए और कर भी क्या सकती थी। और फिर लुइसा अपने घर वापस आ जाती है, लेकिन टॉम वहीं रुका रहता है और फिर स्टेफन का पीछा करते हुए स्टेफन के पास जाता है और उसके कान में कुछ कहता है। वह उसके कान में कहता है कि आज शाम में तुम बैंक के पास आना, वहाँ पर आने के बाद तुम्हें कुछ मिलेगा। स्टेफन शाम होने के बाद बैंक के पास जाता है, लेकिन वह वहाँ पर काफ़ी देर तक खड़ा रहता है, लेकिन उसको वहाँ पर कुछ नहीं मिलता है। लेकिन अगले सुबह पता चलता है कि उस रात उस बैंक में चोरी हो गई और पिछली शाम को स्टेफन बैंक के सामने खड़ा था तो सारा शक अब स्टेफन पर आ रहा था कि स्टेफन ने ही बैंक को लूटा है। तो स्टेफन डर के मारे इस शहर को छोड़कर चला गया। दोस्तों, एक दिन लुइसा घर में अकेली थी। उसका हस्बैंड बॉन्डरबी शहर से बाहर गया हुआ था कुछ काम के कारण। इस मौके का फ़ायदा उठाने के लिए जेम्स लुइसा के पास आता है और उसको अपना प्यार का इजहार कर देता है।
और बोलता है उसको कि तुम मेरे साथ यहाँ से भाग चलो। लुइसा बोलती है जेम्स को कि तुम अभी यहाँ से जाओ, नहीं तो कोई देख लेगा। दोस्तों, इस चीज़ को मिसेस स्पारसेट ने देख लिया था। मैंने आपको दोस्तों पहले बताया था कि मिसेस स्पारसेट लुइसा पर नज़र बनाई रहती है। अगले सुबह लुइसा जेम्स से मिलने के लिए जंगल में जाती है। मिसेस स्पारसेट भी लुइसा का पीछा करते हुए जंगल जाती है और उन दोनों को बातों को सुनती है छुप के, लेकिन कुछ समय के बाद वे दोनों स्पारसेट की नज़र से लुप्त हो जाते हैं। मिसेस स्पारसेट बोलती है, चलो कोई बात नहीं, मैं इस बात को जाके बाउंडरबी को बता दूंगी कि उनकी वाइफ जेम्स के साथ भाग चुकी है। लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है। लुइसा जंगल से सीधे अपने फादर के घर आई है और अपने पिता को बोलती है कि आपके फैक्ट्स के कारण मेरी पूरी ज़िंदगी बर्बाद हो चुकी है। और दूसरी तरफ सीसी ने जेम्स को समझाकर इस शहर से बाहर भेज दिया है। और जब बाउंडरबी अपने घर आते हैं तो स्पारसेट लुइसा और जेम्स की सारी बातों को बता देती है। बाउंडरबी गुस्से से ग्रेडग्रिंड के घर जाते हैं और उनको बोलते हैं कि देखो तुम्हारी बेटी ने क्या किया, उसने मुझे अकेले छोड़कर भाग गई जेम्स के साथ। तो बाउंडरबी बोलता है कि ऐसा कुछ नहीं है, मेरी बेटी देखो मेरे साथ ही है और मैं अब ये बोल रहा हूँ कि अब मेरी बेटी तुम्हारे साथ कभी नहीं जाएगी, तो तुम यहाँ से जा सकते हो। बाउंडरबी वहाँ से गुस्से में चला जाता है। दोस्तों स्टेफन अपना नाम को क्लियर करवाने के लिए वापस आता है, लेकिन जब वो आ रहा होता है तो रास्ते में गड्ढे में गिर जाता है और उसकी मौत हो जाती है। लेकिन मरने से पहले वो बाउंडरबी को सारी बात बता देता है कि चोरी उसने नहीं की थी, उसके साले टॉम ने की थी। दोस्तों अब स्टेफन की इमेज तो पूरी तरह से क्लियर है, लेकिन अब तो सारा बिल फटना है टॉम के ऊपर। तो सीसी ने क्या किया, वो टॉम के पास जाती है और उसको बताती है कि मेरे पिता सर्कस में काम करते हैं, तुम एक काम करो, अपना भेष बदलो और मेरे पिता के पास चले जाओ। इधर टॉम के पिता और उसकी बहन काफ़ी परेशान है कि टॉम ने ये क्या कर दिया, बैंक को लूट लिया। और वे लोग काफ़ी परेशान हैं कि ये सोच रहे हैं कि टॉम को कैसे देश से बाहर भेजा जाए। तभी वहाँ पर सीसी जाती है उन लोगों के पास और बताती है कि मैंने टॉम को अपने पिता के पास भेज दिया है और वहाँ पर टॉम भेष बदल के रह रहा है। तभी ग्रेडग्रिंड का एक स्टूडेंट वहाँ पर आ जाता है और बोलता है मैं टॉम को भागने नहीं दूंगा। तो ग्रेडग्रिंड बोलता है क्या तुम्हें अपने टीचर के प्रति कोई भी इमोशन नहीं है? तो वह स्टूडेंट बोलता है कि सर आप ही ने तो फैक्ट्स के बारे में बताया है, आप ही ने तो बताया है इमोशन फीलिंग कोई काम की चीज़ नहीं होती है, तो मैं टॉम को कैसे भागने दूँ, मैं तो उसे पुलिस के हवाले करके रहूँगा। ग्रेडग्रिंड को यहाँ पर समझ में आता है कि उसने कितनी बड़ी गलती कर दी। फैक्ट्स के अलावा भी इमोशन और फीलिंग जीवन में हमेशा इम्पॉर्टेंट होती है, फैक्ट्स केवल इम्पॉर्टेंट नहीं होती। ये बात अब थॉमस ग्रेडग्रिंड को अब समझ में आने लगा है। पर दोस्तों सीसी के फादर किसी तरह से टॉम को देश से बाहर भेजने में सफल होते हैं। और इधर मिसेस स्पारसेट वो बूढ़ी औरत को पकड़ के लेते आती है जो बाउंडरबी के घर के चारों ओर घूमते रहती थी और बाउंडरबी को बोलती है कि शायद इसी बूढ़ी औरत ने आपके साले को मदद की होगी बैंक में चोरी करने के लिए। बाउंडरबी काफ़ी गुस्से में आ जाता है और मिसेस स्पारसेट को नौकरी से निकाल देता है क्योंकि वो बूढ़ी औरत बाउंडरबी की माँ थी। दोस्तों इस कहानी की समाप्ति कुछ इस तरह से होती है। टॉम काफ़ी सालों से अपना घर वापस नहीं आया है और शायद उसकी मौत उधर ही हो चुकी है।
लुइसा कभी बॉन्डरबी के पास वापस नहीं गई और ना ही उसने कभी कोई दोबारा शादी की। तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।